नमस्कार, मैं शशि भूषण आप तमाम दर्शकों का News4Nation के इस खास रिपोर्ट में स्वागत करता हूं। और चर्चा सबसे पहले आज मंजू वर्मा से, क्योंकि मंजू वर्मा आखिर सरकार के लिए कब चहेती थी और कब किरकिरी बन गई, ये खुद नीतीश कुमार भी शायद नहीं जानते हैं। क्या बिहार सरकार के आंखों में कुछ घुस गया है? क्या मंजू वर्मा बिहार सरकार के लिए कास्ट कार्ड का सबसे बड़ा इक्का साबित हो रही हैं? ये तमाम सवाल इन दिनों बिहार की सियासत में दौड़ रहे हैं। और मंजू वर्मा की अगर बात करें तो मंजू वर्मा कुशवाहा जाति से आती हैं, उसी कुशवाहा जाति से जिस लव और कुश के समीकरण के बूते नीतीश कुमार बिहार की सत्ता में आए। नीतीश कुमार जब बिहार की सत्ता में पहली बार आए थे तब यह माना गया था कि लव कुश समीकरण की बड़ी जीत है ये। और मंजू वर्मा जिस तरह तमाम मामलों में फंसती आई और उसके बावजूद वह सुरक्षित बची हुई हैं अब तक, तो यह माना जा रहा है कि उनके सुरक्षा कवच के तौर पे उनकी जाति, जिस कुशवाहा जाति से वो आती हैं, वो कुशवाहा जाति बड़ा फैक्टर है। नीतीश कुमार लगातार यह कहते रहे हैं कि कुशवाहा जाति उनके लिए मजबूती से हर चुनाव में खड़ी रही है। देखिए, दरअसल कई मामले हैं जिसको, जिसकी चर्चा हम करना चाहेंगे यहाँ पे। और आपको बता दें कि पिछले 30 सितंबर को नीतीश कुमार ने जेडीयू के कुशवाहा जाति से जाने वाले नेताओं की एक बैठक बुलाई थी। हालांकि बैठक के अंदर क्या कुछ हुआ ये ऑन कैमरा तो किसी ने नहीं बताया, लेकिन नीतीश कुमार के उस बैठक में मौजूद जो कुशवाहा जाति के दूसरे नेता हैं, जब हमने उनसे बातचीत की तो उन्होंने यह कहा कि नीतीश कुमार ने बिल्कुल दो टूक कह दिया था उस कुशवाहा समाज की बैठक में, कुशवाहा जाति के नेताओं की बैठक में, कि कुशवाहा सिर्फ एक जाति नहीं है, यह सरकार के अंदर, शासन के अंदर जो हिस्सेदारी है उसका सबसे बड़ा दावेदार भी है। मतलब नीतीश कुमार का जो मोह है कुशवाहा जाति को लेकर के, उसको उन्होंने खुले तौर पे अपने उन नेताओं को बताया था। नीतीश कुमार ने यह भी बताया था कि जो कुशवाहा जाति के नेता हैं, अगर उनको ऐसा लगता है कि हिस्सेदारी उनको नहीं मिली है शासन में या किसी अन्य जगह पे, तो वो खुल करके बताएं, शिकायत करें। तो ये एक बानगी भर है बताने के लिए कि नीतीश कुमार आखिर कुशवाहा जाति को कितना पसंद करते हैं या बिहार सरकार के अंदर कुशवाहा जाति को लेकर के किस तरह की स्थिति है। थोड़ा पीछे चलते हैं और इस मामले पर पहुंचते हैं कि मंजू वर्मा आखिर सुर्खियों में कब आई। मंजू वर्मा बेगूसराय के चेरिया बरियारपुर से विधायक रही हैं।
बहुत लंबा पॉलिटिकल कैरियर उनका नहीं रहा है, लेकिन संयोग ये रहा कि जिस कुशवाहा जाति से वो आती हैं, चूंकि उसको सत्ता में भागीदारी देना है, तो NITISH KUMAR ने उनको मंत्री भी बना दिया। मुझे याद है राज्यसभा के अंदर चुनाव हो रहा था, राज्यसभा चुनाव हो रहा था बिहार से कुछ सीटों के लिए, और मंजू वर्मा जो हैं उस समय विधायक हुआ करती थी जेडीयू की, और जब वोटिंग के लिए विधायकों ने कतार लगा रखी थी, चूंकि कैंडिडेट ज़्यादा हो गए थे, तो मंजू वर्मा को पहली बार मीडिया में लोगों ने उस तौर पे पहली बार आइडेंटिफाई तब किया था जब वो उस वोटिंग के दौरान जो BJP की भागीरथी देवी हैं उनसे उनकी बहस हो गई थी, झड़प हो गई थी। तो भागीरथी देवी नरेंद्र मोदी जिंदाबाद के नारे लगा रही थी और मंजू वर्मा NITISH KUMAR के जिंदाबाद के नारे लगा रही थी। तो पहली बार लोगों ने जाना कि मंजू वर्मा कोई जेडीयू की विधायक हैं, जो 243 विधायक हैं बिहार विधानसभा में, तो हर की उतनी पहचान नहीं बन पाती है। मंजू वर्मा पहली बार उस समय पहचानी गई। और मुझे यह भी याद है कि मंजू वर्मा जब 2015 के अंदर विधानसभा के चुनाव हो रहे थे तो सात सर्कुलर रोड में NITISH KUMAR का आवास था, और मंजू वर्मा जब वहां पहुंची थी तो वो बिल्कुल नाउम्मीद थी। उनको ऐसा लग रहा था कि महागठबंधन हो गया है बिहार में और कई जेडीयू के विधायकों का टिकट कट रहा है, तो मंजू वर्मा का भी टिकट शायद कट जाएगा, मतलब उनका टिकट कट जाएगा। तो वो गई थी बहुत रुआंसी होकर के अंदर, और अंदर से बाहर निकली सात सर्कुलर से तो वो फूट फूट कर रो पड़ी थी। मैंने उनसे पूछा था कि आप क्यों रो रही हैं, तो मंजू वर्मा ने कहा कि मुझे टिकट मिल गया, और उन्होंने बजाबता अपने आंचल में छुपे हुए उस सिंबल को दिखाया था। तो 15 में जब उनको टिकट मिला 2015 में विधानसभा का, उसी चेरिया बरियारपुर से, तो उनको इस बात का इल्म तक नहीं था कि वो मंत्री बन जाएंगी जब जीत करके आएंगी तो। लेकिन हाँ, महागठबंधन की सरकार में भी मंत्री बनी और बाद में जब एनडीए की सरकार रही तो उसमें भी वो समाज कल्याण मंत्री नहीं। लेकिन समाज कल्याण के अंदर जो एक बड़ा मामला सामने आया जुलाई के आखिरी हफ्ते में, मुजफ्फरपुर बालिका गृह यौन उत्पीड़न कांड, उसके बाद मंजू वर्मा तक उस कांड की आंच पहुंचने लगी। आरोप यह लगने लगा कि मंजू वर्मा के पति चंद्रशेखर वर्मा, जिसका जिनका संबंध जो है वो मुजफ्फरपुर बालिका गृह चलाने वाले ब्रजेश ठाकुर से बहुत करीबी संबंध रहा, तो जाहिर है जब यह आरोप लगा तो मंजू वर्मा तक इसकी आंच पहुंची और मंजू वर्मा पर इतने हमले हुए विरोधियों की तरफ से और मीडिया ने इतने सवाल किए कि मंजू वर्मा आनन फानन में मुख्यमंत्री NITISH KUMAR से मिलने 26 जुलाई की तारीख थी उस दिन, और वो उनसे मिलने पहुंच गए। सुबह में उन्होंने मुलाकात की और बाद में वो विधानसभा पहुंची। तो विधानसभा जब पहुंची तो चूंकि MUZAFFARPUR KAAND एक ऐसा कांड था जिसको लेकर के पूरे देश में बिहार की चर्चा थी, मुजफ्फरपुर की चर्चा थी और लगातार नीतीश सरकार की फजीहत हो रही थी। मुजफ्फरपुर बालिका गृह में रखी गई जो संवासिनें थी शेल्टर होम में, उनके साथ जो यौन उत्पीड़न की घटनाएं जो टीस की रिपोर्ट में सामने आई थी, उसके बाद सवाल उठ रहे थे नीतीश कुमार के शासन पे, सुशासन पे, और मंजू वर्मा पे सीधा हमला था। मंजू वर्मा सीधे निशाने पर थी विपक्ष के। मंजू वर्मा समाज कल्याण मंत्री थी, इस बात से वो बच नहीं सकती थी। तो 26 जुलाई की तारीख थी, 26 जुलाई की तारीख को वो सुबह नीतीश कुमार से मिलने पहुंची और जब मुलाकात करके निकली तो मीडिया के तमाम लोग थे और सभी लोगों ने उनसे घेर करके पूछा कि भाई, सवालों की झड़ी लग गई मंजू वर्मा से कि मंजू वर्मा जी क्या हो रहा है, सीधे आरोप लग रहा है आपके पति के ऊपर और कहा जा रहा है कि आपको सब चीज़ों की जानकारी थी कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं और ब्रजेश ठाकुर का सीधा संबंध बताया जा रहा है चंद्रशेखर वर्मा आपके पति से। तो मंजू वर्मा मिल के निकली थी नीतीश कुमार से और मंजू वर्मा ने कहा कि वो कुशवाहा जाति से आती हैं, इसलिए उनको जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। तो जो मंजू वर्मा का पहला रिएक्शन था इस पूरे मामले पर जब उन्होंने बयान दिया तो वो पूरी तरह से एक पॉलिटिकल, एक मंझे हुए राजनेता के तौर पर उन्होंने बयान दिया। अब ये समझाने या बताने की जरूरत नहीं है कि नीतीश कुमार से मिलकर के वो निकली थी और उसके बाद उन्होंने ये बयान दिया। तो ये कुशवाहा जाति से आती हैं इसलिए उनको निशाना बनाया जा रहा है। ये बयान उन्होंने कैसे दिया, कहां से उनको ये बातें बताई गई, ये कोई भी जानकार समझ सकता है। मंजू वर्मा लगातार चर्चा में बनी रही और उनके ऊपर निशाना साधा जाता रहा। समाज कल्याण मंत्री का प्रभार उनके पास था, सरकार की बड़ी फजीहत हो रही थी, लेकिन बावजूद इसके अगले दो हफ्तों तक उन पर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। नीतीश कुमार की जो राजनीति रही है, नीतीश कुमार जिस स्तर की राजनीति करते हैं, ये माना जाता है कि मिस्टर मिस्टर क्लीन है वो, मतलब उनको दाग पसंद नहीं है अपनी राजनीति में, खास तौर पे जिस तरह की वो सियासत करते हैं और अपने कैबिनेट के दूसरे सहयोगियों पर जिन पर दाग लग जाता है उससे भी वो शायद स्वीकार नहीं करते हैं। लेकिन मंजू वर्मा को लेकर के वो बड़े उतने मतलब सक्रिय नहीं दिखे, उस तरह से उन्होंने रिस्पॉन्ड नहीं किया। ये बात सबको कहीं ना कहीं खटक रही थी कि आखिर पंद्रह दिनों तक नीतीश कुमार अपने कैबिनेट के एक सहयोगी पर, जिसके ऊपर और जिसके पति के ऊपर यह आरोप लग रहे हैं कि उसका सीधा संबंध है एक यौन उत्पीड़न कांड, एक बड़ा कांड, एक आपराधिक घटनाक्रम जिसकी जांच हो रही है बड़े लेवल पे, तो उसके किरदार के साथ सीधा ताल्लुकात जिसके साथ है, उस मंत्री को भी बनाए रखे हैं उन्होंने कैबिनेट में। खैर, बात आगे बढ़ती गई और विपक्ष का हमला जो है वो बराबर तेज होता गया। जब पूरा मामला सर जो है वो पानी जो है वो सर से ऊपर जाने लगा, तब नीतीश कुमार ने कहीं लगता है कि थोड़ी सी एक्टिविटी दिखाई और आखिरकार मंजू वर्मा ने 8 अगस्त, मुझे याद है 8 अगस्त की वो तारीख थी जब मंजू वर्मा ने जाकर के इस्तीफे की पेशकश कर दी, मतलब उन्होंने इस्तीफा दे दिया।
मंजू वर्मा को बचाने के लिए, मंजू वर्मा को इस पूरे मामले से अलग रखने के लिए जो भी कवायद हो सकती थी वो सरकार के स्तर पे वो की गई कि मंजू वर्मा पर विपक्ष का हमला उतना तीखा ना हो, लेकिन बावजूद उसके मंजू वर्मा की बलि चढ़ गई। अब नीतीश कुमार के लिए सबसे बड़ी मुश्किल ये है मौजूदा दिनों में कि एक तो उपेंद्र कुशवाहा से उन्होंने रार, उनकी रार चल रही है, तकरार चल रहा है। उपेंद्र कुशवाहा उनको लेकर के हमलावर हैं, कुशवाहा समाज से आते हैं उपेंद्र कुशवाहा। अब ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा की वजह से नीतीश कुमार को ऐसा लगता है कि उनको थोड़ा नुकसान हो सकता है, थोड़ा बड़ा नुकसान हो सकता है अगले चुनाव में। नीतीश कुमार इस रिस्क को नहीं लेना चाहते, नीतीश कुमार ये जोखिम नहीं मोल लेना चाहते, इसलिए कहीं ना कहीं मंजू वर्मा जो उसी कुशवाहा जाति से आती हैं उनको लेकर के थोड़ा सा जो सॉफ्ट रुख है वो भी कहीं ना कहीं देखने को मिला है, ऐसा राजनीतिक जानकार मानते हैं। एक दिलचस्प बात यह भी रही कि मंजू वर्मा ने जब इस्तीफा दिया समाज कल्याण मंत्री के पद से, तो किसी दूसरे को इसका प्रभार नहीं दिया गया। इसी जाति से, मतलब कुशवाहा जाति से ही आने वाले जो नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में पहले से मौजूद थे शिक्षा मंत्री कृष्णनंदन वर्मा, उनको इसका प्रभार दे दिया गया। कृष्णनंदन वर्मा के पास पहले से शिक्षा विभाग का प्रभार था, कृष्णनंदन वर्मा पहले से लॉ विभाग को देख रहे थे और इसके अलावा कई दूसरे मंत्री थे नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में जो ज्यादा एफिशिएंट थे, जो ज्यादा योग्य थे। नीतीश कुमार भी इस बात को मानते होंगे, लेकिन उनको यह प्रभार नहीं दिया गया समाज कल्याण विभाग का। यह प्रभार कृष्णनंदन वर्मा को सिर्फ और सिर्फ इसीलिए मिला कि कृष्णनंदन वर्मा कुशवाहा जाति से आते हैं। मतलब मकसद साफ था, नीतीश कुमार ये नहीं चाहते थे कि कुशवाहा समाज या कुशवाहा जाति के बीच ये मैसेज जाए कि मंजू वर्मा को हटा करके किसी दूसरे जाति के व्यक्ति को मंत्री पद दे दिया गया या उनकी जिम्मेदारी दी गई। मतलब थाली में ही घी गिरे, घी कहीं बाहर न जाए, इसकी कोशिश की नीतीश कुमार ने। और यही वजह रही कि मंजू वर्मा की जगह जब उनको रिप्लेस किया गया, मंजू वर्मा का इस्तीफा हुआ, तो मंजू वर्मा की जगह कृष्णनंदन वर्मा को ही समाज कल्याण विभाग का प्रभार दिया गया। मंजू वर्मा की कुर्सी चली गई, लेकिन नीतीश कुमार या उनकी सरकार लगातार कहीं ना कहीं बैकफुट पर रही MUZAFFARPUR KAAND को लेकर के। मामला इतना बढ़ा कि आखिरकार सरकार को यह फैसला लेना पड़ा, नीतीश कुमार को यह फैसला लेना पड़ा कि मामले की जांच सीबीआई करेगी। सीबीआई ने मामले की जांच शुरू कर दी। अब सीबीआई ने जब मामले की जांच शुरू कर दी तो सीबीआई अपने तौर तरीके से काम कर रही थी, मंजू वर्मा मंत्री थी नहीं, लिहाजा उनके तमाम ठिकानों पर छापेमारी की गई सीबीआई की तरफ से। सीबीआई को ऐसी उम्मीद थी कि मंजू वर्मा या चंद्रशेखर वर्मा से जो ब्रजेश ठाकुर के रिश्ते थे उससे जुड़े अहम दस्तावेज उनके आवास पे या उनके जरिए मिल सकते हैं, जो इस पूरे मामले का में बड़ा खुलासा करेंगे। मुझे तारीख याद है, 17 अगस्त को सीबीआई ने मंजू वर्मा के चेरिया बरियारपुर स्थित, जो बेगूसराय के अंदर है, मंजू वर्मा का वही क्षेत्र भी है, विधानसभा क्षेत्र, तो चेरिया बरियारपुर में मंजू वर्मा के आवास पर छापेमारी हुई। और सबसे जो चौंकाने वाली बात रही वो ये रही कि मंजू वर्मा के उस आवास पर पुलिस को 50 कारतूस मिले। ये कारतूस सामान्य नहीं थे, ये कारतूस वही रख सकता था, वही व्यक्ति रख सकता था जिसके पास या तो सैनिक का लाइसेंस हो या फिर मतलब कुल मिलाकर के कहें तो ये अवैध तरीके से 50 कारतूस जो रखे हुए थे मंजू वर्मा के आवास पर, ये बरामद किए गए। अब चूंकि रेड सीबीआई ने डाली थी, लेकिन मामला कारतूस बरामदगी का था। मंजू वर्मा जो हैं वो जेडीयू की नेता थी, विधायक थी, मंत्री तो नहीं थी, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर से जुड़ा मसला था, इसलिए पुलिस को एफआईआर दर्ज करना पड़ा। तो कारतूस के मामले में पुलिस ने एफआईआर दर्ज की, कारतूस बरामदगी के मामले में। बावजूद इसके, एफआईआर दर्ज होने के बावजूद बिहार पुलिस ने कोई भी कार्रवाई मंजू वर्मा या चंद्रशेखर वर्मा के खिलाफ नहीं की। चंद्रशेखर वर्मा के खिलाफ जो एफआईआर हुआ, चंद्रशेखर वर्मा बड़े आराम से पहले सिविल कोर्ट में फिर हाई कोर्ट तक अपनी अग्रिम जमानत अर्जी के लिए याचिका जो है वो दाखिल करते रहे। मंजू वर्मा तो ऐसे कंफर्ट में रही जैसा लगा कि उनके ऊपर कोई मुकदमा ही नहीं है, कोई केस ही दर्ज नहीं हुआ है। तो यह भी एक बड़ा चौंकाने वाला हालात, स्थिति थी चौंकाने वाली। और आखिरकार जब इस पूरे प्रकरण में, मतलब जो मुजफ्फरपुर बालिका गृह यौन उत्पीड़न कांड था, उसको लेकर के हाई कोर्ट जो पहले सुनवाई कर रहा था, उसमें एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में गई और सुप्रीम कोर्ट ने अब यह तय कर लिया कि वो खुद इस पूरे मामले की पूरे जांच की मॉनिटरिंग करेगा। नीतीश सरकार लगातार किरकिरी झेल रही थी। नीतीश सरकार के लिए सुप्रीम कोर्ट में जो बुरे दिन हैं वो शुरू हो गए थे और सुप्रीम कोर्ट लगातार हर सुनवाई में सरकार को फटकार लगाती थी। जो पूरा मामला सामने आता था सुप्रीम कोर्ट के, वो सुप्रीम कोर्ट उस पर अपनी टिप्पणी देती थी। हैरत की बात तो ये रही कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पर जब टिप्पणी की कि चंद्रशेखर वर्मा के खिलाफ अगर कारतूस एक्ट वाला मुकदमा दर्ज हुआ है आर्म्स एक्ट के तहत कारतूस बरामदगी मामले में, तो चंद्रशेखर वर्मा गिरफ्तार क्यों नहीं हो रहा?
सुप्रीम कोर्ट की इस टिप्पणी के बाद और जब हाईकोर्ट में चंद्रशेखर वर्मा की patna हाईकोर्ट में याचिका, अग्रिम जमानत याचिका खारिज हो गई, तो आखिरकार 29 अक्टूबर को चंद्रशेखर वर्मा ने कोर्ट में सरेंडर किया। ध्यान दीजिएगा, बिहार पुलिस चंद्रशेखर वर्मा को गिरफ्तार नहीं कर सकी। वो चंद्रशेखर वर्मा जो बड़े आराम से बेगूसराय, patna, खगड़िया, इन तमाम जगहों पर जिनका मूवमेंट रहा, जिनके लगातार सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट आते रहे, जो लगातार अपनी एक्टिविटी सबके साथ साझा करते रहे, उनको बिहार पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकी। 29 अक्टूबर को उन्होंने कोर्ट में सरेंडर कर दिया। सबसे दिलचस्प बात यह रही कि मंजू वर्मा को लेकर के जब सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार से पूछा कि मंजू वर्मा की गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है, तो बिहार सरकार की तरफ से जो जवाब दिया गया वो जवाब बहुत शर्मनाक था। बिहार सरकार ने कोर्ट में कह दिया कि उसे नहीं पता मंजू वर्मा कहां है। बस सुप्रीम कोर्ट यहीं खफा हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे यह कह दिया कि 27 नवंबर को बिहार के डीजीपी सुप्रीम कोर्ट में खुद आए और बताएं कि मंजू वर्मा की गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई है। मतलब आज से 10 दिन बाद बिहार के डीजीपी को सुप्रीम कोर्ट में जाकर के खुद बताना है कि मंजू वर्मा आखिर हैं कहां। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो टिप्पणी की गई या जो निर्देश दिया गया है, उसके बाद अब बिहार पुलिस हरकत में दिख रही है। बिहार के डीजीपी यह कह रहे हैं कि मंजू वर्मा एक आम अपराधी हैं और उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। लेकिन जो जानकार हैं उनको यह समझने में बहुत देर नहीं लग रही है कि जो भी कार्रवाई बिहार पुलिस कर रही है वो कोरम की कार्रवाई है, सही मंशा दिखती नहीं है। मंजू वर्मा के गिरफ्तारी के लिए जो छापेमारी की जा रही है वो अगर दिखावे की कार्रवाई नहीं है तो फिर एक ही रिश्तेदारों रिश्तेदार के यहां, मंजू वर्मा के, चंद्रशेखर वर्मा के एक ही रिश्तेदार के यहां दो दो बार छापेमारी क्यों हो रही है? तो चंद शहरों में कार्रवाई हो रही है छापेमारी की, वो सारी कार्रवाई कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट को यह बताने के लिए भी है कि हम मंजू वर्मा की तलाश कर रहे हैं। बिहार के डीजीपी कह रहे हैं कि अब मंजू वर्मा की घर की कुर्की जब्ती के लिए कोर्ट से आदेश ले लिया जाएगा। मतलब ये सब कुछ जो बिहार या किसी भी राज्य की पुलिस को कानूनन किसी अपराधी के खिलाफ करना चाहिए, वो सब कुछ तब हो रहा है जब सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पे ही जो एक्टिविटी दिख रही है वो सामने दिख रही है।
लेकिन इसके पीछे जो सियासत है वो बड़ी दूसरी है। NITISH KUMAR को ऐसा लगता है कि मंजू वर्मा अगर गिरफ्तार होती हैं, अगर उनको लेकर के बहुत हार्ड रुख जो है वो दिखता है सरकार का, तो हो सकता है उनको नुकसान हो अगले चुनाव में, ऐसा सियासी जानकार मानते हैं। तो क्या बिहार पुलिस के आंख में वाकई कुश घुस गया है? क्या बिहार पुलिस या बिहार सरकार कास्ट कार्ड में इतनी अंधी हो चुकी है कि उसे कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है? NITISH KUMAR की जो राजनीति रही है वो राजनीति बताती है कि वो साफ दामन की राजनीति करते हैं, लेकिन क्या वही NITISH KUMAR मंजू वर्मा के मामले में कुशवाहा जाति को लेकर के इतने मजबूर और बेबस हो गए हैं कि सरकार की हर किरकिरी वह झेलने को तैयार हैं? सरकार और पुलिस जो भी कार्रवाई करे, लेकिन हम NITISH KUMAR की राजनीति और NITISH KUMAR के सुशासन को जितना समझते हैं उसके बूते यह कह सकते हैं कि पिछले चौदह साल में नीतीश शासन ने किसी भी अपराधी के लिए इतना सब कुछ नहीं किया या इतना मौका किसी अपराध करने वाले को नहीं दिया होगा जितना मौका मंजू वर्मा को अब तक मिल चुका है। हमारी इस खास रिपोर्ट में आज बस इतना ही। अगली रिपोर्ट के लिए हमारे चैनल news4nation को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ लगातार बने रहें। नमस्कार।